Hello guys, welcome to all of you on my YouTube channel Tiresias' Vision. Last class में हमने बात की है जॉन मिल्टन को लेकर के कि कैरोलिन पीरियड या जिसे हम एज ऑफ मिल्टन भी कहते हैं, उस पीरियड में एक ऐसा ऑथर जिसने ब्लाइंड होने के बावजूद इंग्लिश लिटरेचर की ग्रेटेस्ट एपिक को लिखा जिसका नाम पैराडाइज लॉस्ट है, क्योंकि 1642 में प्लेस का परफॉर्मेंस वहां पर प्यूरिटन्स के प्रेशर की वजह से बैन कर दिया जाता है, इसलिए 1642 से लेकर के 1660 तक कोई भी रिमार्केबल लिटरेचर इंग्लिश लिटरेचर में उस समय नहीं लिखा जाता है। आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे, पहले तो हम Commonwealth Period को लेकर के बात करेंगे, फिर हमारा अगला टॉपिक होगा The Neo Classical Period। तो Commonwealth Period कब से कब हम कंसीडर करते हैं? कॉमनवेल्थ जो पीरियड है उसको माना जाता है कि 1649 से 1660 तक का जो समय था, जो टाइम था, उसे हम Commonwealth Period के नाम से जानते हैं, या इसे हम एक दूसरा नाम भी देते हैं जहां पर हम इसे इंटरग्नम कहते हैं, G N U M, interregnum 1649 से 1660 तक ओलिवर क्रॉमवेल ने क्या किया है, मिलिट्री, ठीक है, टेक ओवर कर ली है उसकी मिलिट्री ने वहां के थ्रोन पर, और एक तरीके का आर्मी का रूल है पूरा 1649 से लेकर के 1660 तक। हालांकि 1658 में क्या होता है, ओलिवर क्रॉमवेल की डेथ हो जाती है, लेकिन उसने अपनी डेथ पर क्या किया था, उसकी डेथ होने से पहले ही अपना सक्सेसर Richard Cromwell जो कि उसका बेटा था उसको घोषित कर दिया। लेकिन पब्लिक को यह बात पसंद नहीं आई। पब्लिक को यह बात क्यों नहीं पसंद आती है? क्योंकि फिर ये एक तरीके की monarchy जैसा ही रूल था। एक तो वहां पे आर्मी के इतने ज्यादा डिसिप्लिन थे कि क्या हो रहा था, इनकी वजह से जनता पूरी तरीके से इतना ज्यादा नियमों में रह रही थी, रूल्स एंड रेगुलेशंस का इतना ज्यादा प्रेशर था कि वो फेडअप हो चुकी थी, ऊब चुकी थी। और उसके बाद ओलिवर क्रॉमवेल के इस एक्शन को देखते हुए जनता को यह लगा कि नहीं, इससे अच्छा तो कम से कम monarchy ही थी, क्योंकि हमें क्या था, हमें लिबर्टी तो थी कम से कम। monarchy में यह था कि हमें आजादी थी। यहां पर ओलिवर क्रॉमवेल ने क्या किया, एक समय तो हमें लगा कि हमारे लिए क्या है, Lord Protector की इनको उपाधि दी जाती है, लेकिन फाइनली यह महसूस होता है कि नहीं, इनको हटाना ही ठीक है, इससे अच्छा है कि हमारे कंट्री में monarchy ही रहे। और इस एज को हम Commonwealth Period के नाम से जानते हैं। और ये एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि Commonwealth Period में कोई भी मेजर लिटरेचर फ्लोरिश नहीं होता है, क्योंकि पूरी तरीके से यहां पर प्यूरिटन्स का प्रेशर था, प्लेस का परफॉर्मेंस पहले से ही बंद था, और पोएट्री को लेकर के लोगों के पास टाइम ही नहीं था कि वो क्या करें, पोएट्री सॉरी, पोएट्री को लिखें। सोल्जर्स की वजह से या सिविल वॉर की वजह से इतना ज्यादा वहां पर कंट्रोवर्सी हो रही थी कि इस वजह से क्या होता है कि पोएट्री तो लिखी नहीं जा रही और प्लेस का परफॉर्मेंस पहले से ही बंद हो गया है। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो में और देखते हैं कि Commonwealth Period में कौन-कौन सी चीजें ऐसी थी जिनके कारण क्या होता है कि पब्लिक का रुझान फिर से monarchy की ओर बढ़ता है।
टाइमलाइन पे आते हैं 1650, 1650, defeat of Scots at the battle of Dunbar, और कहां पर है Cromwell replaces Fairfax as Lord General. क्या होता है? डिफीट ऑफ स्कॉट्स होता है। इसका मतलब क्या है? यहां पे Scots stand for Scotland. Scotland से किसका मुकाबला हुआ है यहां पे? स्कॉटलैंड से रॉयलिस्ट जो आर्मी है, सॉरी यहां पे कॉमनवेल्थ की जो आर्मी है उसका मुकाबला होता है। स्कॉट, मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि स्कॉटलैंड ने चार्ल्स सेकंड, जो कि किनके बेटे हैं, चार्ल्स फर्स्ट के, जो कि अपने नाना के यहां चले गए थे फ्रांस, यहां पर इनके एग्जीक्यूशन के टाइम पर, तो स्कॉटलैंड ने क्या किया हुआ है, उसने चार्ल्स सेकंड को अपना किंग एक्सेप्ट कर लिया है। यानी कि जो पार्लियामेंट की सेनाएं हैं या जो पार्लियामेंट का डोमिनेंस है वो केवल इंग्लैंड में या आयरलैंड में है, इस कंट्री में नहीं था। और स्कॉटलैंड ने क्या हुआ था, उसने चार्ल्स सेकंड को अपना राजा एक्सेप्ट कर लिया था। और इसी एक्सेप्टेंस के कारण क्या होता है कि यहां पर एक वॉर होता है, ठीक है, जिसका नाम क्या होता है, बैटल ऑफ डनबर। लेकिन यहां पर भी क्या होता है कि इतनी ज्यादा कॉमनवेल्थ आर्मी अब एक्टिव हो चुकी थी, ओलिवर क्रॉमवेल ने इतना ज्यादा इनको ट्रेन कर दिया था कि यहां पर क्या होता है कि स्कॉटलैंड की बहुत बुरी तरीके से हार होती है। और फिर से इनका पूरा सपना वही होता है कि हम इस मिलिट्री टेक ओवर जो हुआ है उसको हम खत्म करके फिर से monarchy को स्टेब्लिश करें। लेकिन ये जो कोशिश होती है वो इस युद्ध में खत्म हो जाती है। 1650 में ये वॉर हुआ था। आगे चलते हैं, 1651, 1651, Charles second crowned at Scone. क्या होता है, स्कॉन नाम की जगह जो कि कहां पर है, स्कॉटलैंड में, वहां पर इनको क्या किया जाता है, क्राउन, यानी कि इनको ताजपोशी की जाती है, इनको वहां का राजा एक्सेप्ट किया जाता है। अब आगे देखिए, his forces are defeated at the battle of Worcester, यानी एक के बाद ये एक दूसरी कोशिश किए ही जा रहे हैं monarchy को फिर से लाने के लिए। लेकिन एक होता है कौन सा, बैटल ऑफ वर्सेस्टर, वहां पर चार्ल्स सेकंड की सेनाएं यानी कि स्कॉटलैंड की संयुक्त सेनाएं मिलकर के फिर से इस वॉर को हार जाती हैं। आगे देखते हैं 1653, 1653 में Cromwell named as Lord Protector. क्या नाम दिया जाता है उसको, Lord Protector, यानी पूरी की पूरी जो इंग्लैंड के जो सिटीजन्स हैं उनकी श्रद्धा जो है, जो डिवोशन है, वो लॉर्ड सॉरी ओलिवर क्रॉमवेल को लेकर के फुल हो चुकी है। और वो अब क्या कर रहे हैं, उन्होंने मान लिया है कि वास्तव में अगर हमें कोई सही रास्ता दिखा सकता है या हमारे ऊपर अगर कोई गवर्न करने लायक है तो वो सिर्फ कौन है, ओलिवर क्रॉमवेल। आगे बढ़ते हैं, 1654 first parliament of the protectorate. इसका मतलब क्या है कि अब वहां पे monarchy नहीं है, monarchy Charles first के 1649 में एग्जीक्यूशन के साथ ही खत्म हो जा रही है। अब पार्लियामेंट अकेले ही है, संसद है वहां पर, तो उसका पहला सेशन यानी कि उसकी पहला जो सत्र है वो 1654 में स्टार्ट होता है। अगला देखते हैं 1656, 1656, जॉन बनियन। जॉन बनियन क्या है? एक नॉन कन्फर्मिस्ट। आगे चल करके मैं इन पे बात करूंगा आपसे, नॉन कन्फर्मिस्ट, और इस वजह से इनके इस एटीट्यूड के कारण इनको जेल भी होती है। हालांकि प्रिजन में जाने के बाद, जेल में जाने के बाद ये एक बहुत फेमस वर्क को लिखते हैं जिसका नाम होता है the pilgrims progress. उसके बारे में बात, बात करूंगा आपसे। फिलहाल यहां पे क्या हुआ है, जॉन बनियन का सम गॉस्पेल ट्रुथ्स ओपन्ड ये वर्क पब्लिश होता है 1656 में। आगे बढ़ते हैं 1657 में क्रॉमवेल रिफ्यूजेस द क्राउन, यानी क्या होता है, उसे राजा बनाने की कवायद भी शुरू होती है इंग्लैंड में, लेकिन क्रॉमवेल क्या कहता है, वो अपने आप को वहां पे राजा बनने के लिए मना कर देता है कि नहीं, वो राजा नहीं बनाएगा, उसकी जो पोजीशन है Lord Protector वाली वो ही सही है, वो उसी में ही संतुष्ट है। आगे देखते हैं 1658, 1658, डेथ ऑफ क्रॉमवेल। क्या होता है, क्रॉमवेल की डेथ हो जाती है, यानी कौन, Oliver Cromwell, Oliver Cromwell. लेकिन यहां पर आपको यह बात भी समझने की जरूरत है कि उस समय इंग्लैंड की पॉलिटिक्स में इतना ज्यादा चेंजेस आ चुके थे और ओलिवर क्रॉमवेल को खुद यह महसूस हो रहा था कि उसने ये सिविल वॉर करके या राजा को मार करके जो भी वहां पर अब पॉलिटिक्स की सिचुएशन है उसने शायद गलत किया, और वो बिल्कुल भी समर्थ नहीं था कि इंग्लैंड की जो पब्लिक है उसको वो कंट्रोल कर सके। उसको बिल्कुल समझ में आ चुका था कि यहां पर हम जिस रूल से इनको लेकर के चलने की बात कर रहे हैं, जिस तरीके से गवर्न करने की बात है, वो पॉसिबल नहीं है। और 1658 में अगर ओलिवर क्रॉमवेल की नेचुरल डेथ ना हुई होती तो वो आगे चल करके सुसाइड कर लिया होता, आत्महत्या कर लिया होता। रीजन वही है कि आप क्या कर सकते हैं कि जो आपका एटीट्यूड है, टेम्परामेंट है, आप उस तरीके से लोगों को लेकर के नहीं चल सकते हैं। यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी शासन में कहीं ना कहीं आ ही जाती है, और यही ओलिवर क्रॉमवेल को बर्दाश्त नहीं था। वो एक मिलिट्री जनरल था और उसके हिसाब से यह था कि हर नियम बिल्कुल कंप्लीटली उनको फॉलो किया जाए, उसमें जरा सा भी आप कोताही नहीं बरतेंगे। लेकिन पब्लिक, उसको तो आदत है 100 रुपए पुलिस वाले को दे करके अपना काम कराने की, तो यहां पर वो पब्लिक बिल्कुल भी इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी कि वहां पर उसको इस तरीके से रूल किया जाए। और यही रीजन होता है कि ओलिवर क्रॉमवेल 1658 में उसकी डेथ तो हो जाती है और यहां पर वो अपने बेटे रिचर्ड क्रॉमवेल को अपना सक्सेसर घोषित कर देते हैं। यही रिचर्ड क्रॉमवेल जिनको ना तो मिलिट्री का कोई एक्सपीरियंस है, ना तो कभी उन्होंने कोई वॉर पे गए हुए हैं ये, और ये एक बहुत ही बड़ा डिसीजन था ओलिवर क्रॉमवेल का, क्योंकि इस तरीके से जब हम देख रहे हैं कि राजा का बेटा ही राजा बन रहा है तो डिक्टेटर का बेटा भी डिक्टेटर बन रहा था। Richard Cromwell, जो कि वहां पे इंग्लैंड में उसको लोग मजे लेते थे, क्या नाम था इसका, टम्बल डाउन डिक बोला करते थे इसको, टम्बल डाउन डिक कह करके इसकी मजे ली जाती थी। और यही होती है वजह कि क्या होता है, लोगों को एक निगेटिव मैसेज जाता है कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, तो डिक्टेटर का बेटा भी डिक्टेटर बन रहा है, तो इससे अच्छा हम क्या करेंगे, हम monarchy की ओर लौटेंगे। देखिए यहां पे his son Richard proclaimed Lord Protector. अब क्या होता है कि इसके जो है, जो बेटे हैं उनको Lord Protector यहां पर घोषित कर दिया जाता है। और सर थॉमस ब्राउन, ये लिटरेचर की बातें हैं, इनका वर्क आता है हाइड्रोटेफिया, ये फेमस वर्क है, या इसको हम अर्न बरियल के नाम से जानते हैं, वो इस टाइम पर पब्लिश होता है। 1659, 1659, Richard Cromwell resigns. Richard Cromwell क्या करता है, वो रिजाइन कर देता है, उसे पता था कि उसके बस का नहीं है शासन चलाना, वो रिजाइन कर देता है। Army leaders recall the Rump Parliament. वो क्या करते हैं, आर्मी जो लीडर्स हैं वो रिकॉल करते हैं रम्प पार्लियामेंट को। रम्प पार्लियामेंट, रम्प का मतलब क्या होता है, हिंड, जो बैकअप की तरीके से पीछे है उसको लेकर के रम्प पार्लियामेंट को बनियन, यानी वही है John Bunyan, the doctrine of law and grace unfolded, ये उनका वर्क भी इस टाइम पर आता है 1659 में। आगे देखते हैं 1660, 1660 क्या हो रहा है, मॉन्क्स आर्मी, ये वही बंदा है जो रिस्पॉन्सिबल होता है रेस्टोरेशन को लेकर के। मैं आपको पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा। George Monck, M O N C K, George Monck जो कि मिलिट्री जनरल था उस समय, यही है रिस्पॉन्सिबल रेस्टोरेशन को लेकर के, यानी monarchy रिस्टोर होती है, चार्ल्स सेकंड फिर से यहाँ के राजा बनते हैं, उसके पीछे जो सबसे बड़ा हाथ था वो जॉर्ज मॉन्क का ही था। उसने क्या किया, चार्ल्स सेकंड को इनविटेशन भेजा कि अब यहाँ की, ठीक है, सिचुएशन ऐसी है कि आपको यहां पर आना चाहिए और अपने आप को एज अ किंग की दावेदारी में रिप्रेजेंट करना चाहिए। और यही नहीं, आपको बदला लेना है उन लोगों से भी जो आपके पिता चार्ल्स फर्स्ट को मारने में, ठीक है, वो जो पूरी जो है कॉन्स्पिरेसी थी, तो जिन लोगों ने की थी आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि आप आइए और उनको भी आप पनिशमेंट दीजिए। अब देखिए यहां पे क्या हुआ, Monk's army marches into England, उसकी सेना क्या करती है, वो इंग्लैंड में मार्च करती है। Declaration of Breda Parliament votes that government should be by king.
Government should be by king, यानी डिक्लेरेशन। अब ब्रेडा पार्लियामेंट जो होती है वो ये डिक्लेयर करती है कि government should be by king, यानी सरकार जो है वो राजा के हिसाब से होगी, यानी फिर से रेस्टोरेशन होगा, यहाँ पे monarchy फिर से रिस्टोर होगी। अब आगे देखिए, किंग्स, लॉर्ड्स एंड कॉमन्स, और कौन होंगे? किंग होंगे, लॉर्ड्स होंगे और कॉमन्स। कॉमन्स यानी कि यहाँ पे अब एक ऐसा तंत्र भी होगा, राजा भी जो होगा वो फुली जो है उसका ये कंट्रोल नहीं होगा शासन पे, कहीं ना कहीं वो भी पार्लियामेंट के, ठीक है, बंधा रहेगा उस पे। इसीलिए कुछ लोग रेस्टोरेशन एज को कहते हैं कि ये नाम की सिर्फ रेस्टोरेशन एज है, यहाँ पे कुछ भी रिस्टोर नहीं होता है। रीजन क्या है कि किंग जो आया राजा वो भी एक क्वालिफाइड अथॉरिटी के तहत, असली ताकत अब पार्लियामेंट के हाथों में है। इंग्लैंड का जो कल्चर था वो बिल्कुल पूरा का पूरा खत्म हो जाता है, क्योंकि राजा फ्रांस से आते हैं और फ्रांस का पूरा का पूरा मैनरिज्म, सोफिस्टिकेशन और जो भी चीजें थी वो यहाँ पर इंग्लैंड में आनी स्टार्ट हो जाती हैं। आगे देखते हैं चार्ल्स स्टुअर्ट, क्योंकि ये क्या है, स्टुअर्ट डायनेस्टी के हैं, याद रखिएगा स्टुअर्ट डायनेस्टी कब आती है यहाँ पे थ्रोन पे, 1603। जेम्स फर्स्ट पहले स्टुअर्ट राजा थे और ये डायनेस्टी जो है वो आगे चल करके 1712 तक चलती है। लास्ट इसकी होती है क्वीन एन, लास्ट इसकी जो मोनार्क होती है वो कौन होती है, क्वीन एन। उनके साथ ये डायनेस्टी खत्म हो जाती है इंग्लैंड में। यानी चार्ल्स स्टुअर्ट वो क्या करते हैं, रिटर्न्स एज चार्ल्स सेकेंड। वो क्या होते हैं, वो नाम से आते हैं, किस नाम से, चार्ल्स सेकेंड, क्योंकि चार्ल्स फर्स्ट उनके फादर को एग्जीक्यूट कर दिया गया है, अब उनके जो है बेटे Charles second. Royal Society founded, और यही समय होता है कि रॉयल सोसाइटी का गठन किया जाता है और आगे चल करके ये सोसाइटी जो है वो लिटरेचर के लिए, आर्ट के लिए, इन सब के प्रमोशन का काम करती थी। आगे देखते हैं जॉन ड्राइडन। जॉन ड्राइडन कौन है, जिनके नाम से या तो इस एज को हम रेस्टोरेशन एज कहेंगे या हम इस एज को एज ऑफ ड्राइडन भी कहते हैं। और ये वो ऑथर हैं जो कि क्या थे, पहले ऑफिशियल पोएट लॉरिएट थे, पहले ऑफिशियल पोएट लॉरिएट भी थे। और ये ऐसे पोएट हैं जिन्होंने क्या किया, एक बहुत ही फेमस वर्क को लिखा, एब्सलम एंड एकिटोफिल, जो कि इंग्लैंड की पॉलिटिक्स पर ही आधारित था। और राजा ने उनसे कहा कि आप लिखिए, और उन्होंने जॉन ड्राइडन ने उस वर्क को लिखा। मैं बात करूँगा आपसे कि किन सर्कमस्टेंसेस में उस वर्क को लिखा जाता है। तो जॉन ड्राइडन यानी कि पहले ऑफिशियल पोएट लॉरिएट का वर्क आता है कौन सा, एस्ट्रिया रेडक्स, इस नाम से उनका पहला वर्क ये आता है। कहां पर, 1660 में। पहला वर्क नहीं, कोई और भी वर्क हो सकते हैं, ये इसमें आता है। अब आगे देखिए, इन 1649, 1649 में क्या होता है, the civil war The civil war ended and Charles first was beheaded और एग्जीक्यूटेड। क्या होता है? 1649 में चार्ल्स सेकेंड को एंड सॉरी एग्जीक्यूट कर दिया जाता है, बिहेडेड कर दिया जाता है, गला काट करके उनको मार देते हैं। किसके एंडिंग पर? सिविल वॉर के एंडिंग पर। फ्रॉम 1649 टू 1658, 1649 से लेकर के 1658 तक England was ruled by parliament. England किसके द्वारा रूल किया गया? संसद के द्वारा। Parliament under the leadership of Oliver Cromwell. किसकी लीडरशिप में? ओलिवर क्रॉमवेल की। ही डाइड इन 1658, 1658 में इनकी मौत हो जाती है। No major works were written in this age. इस एज में कोई भी बड़ा मेजर वर्क नहीं लिखा जाता है और रीजन वही था, प्यूरिटन्स का डोमिनेंस। इतना ज्यादा डोमिनेंस था कि मोरालिटी जो थी, नैतिकता, वो सर्वोपरि थी और इससे बिल्कुल भी टेम्परिंग बर्दाश्त नहीं थी। और प्लेस का परफॉर्मेंस तो बैन ही है, तो प्लेस को लिखा ही नहीं जा सकता है। अब आगे देखिए, poetry came to an end, poetry खत्म हो गई, an end in public practice during the civil war because the life of every individual was thoroughly disturbed, क्योंकि हर इंसान की जिंदगी कहीं ना कहीं पूरी तरीके से डिस्टर्ब थी। या तो वो टोरी हो सकता था, या तो वो विग हो सकता था, या तो वो पार्लियामेंट को सपोर्ट करेगा, या तो वो राजा को सपोर्ट करेगा। और ये जो 7 साल का पीरियड था, यानी 42 से लेकर के 49 तक जो वार चलता, 7 साल में हर इंसान कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली सिविल वॉर से अफेक्टेड था। और रीजन वही था कि आप क्या करें, ये वार ओकेजनल है, ऐसा नहीं कि लगातार ये युद्ध हो ही रहा है, ओकेजनल चल रहा है, कभी हुआ फिर कभी बंद हो गया, फिर कभी हुआ फिर बंद हुआ। तो इस वजह से इन लोगों की इन्वॉल्वमेंट वहां पर अस्थायी भी थी और उनको वहां पे रहना भी था हमेशा। इस वजह से हर इंसान कहीं ना कहीं प्रभावित भी था। अब आगे देखिए, poets had no time to compose poetry. Poets के पास टाइम ही नहीं था कि क्या करें, पोएट्री को कंपोज करें। और रीजन वही है, पोएट्री क्या होती है, वो हमेशा एक ऐसे सिचुएशन में, एक ऐसे एटमॉस्फेयर में लिखी जाती है जब ट्रैंक्विलिटी हो। वर्ड्सवर्थ की जो डेफिनेशन है पोएट्री को लेकर के, क्यों क्या कहते हैं कि poetry is the spontaneous overflow of powerful feelings, it takes its origin emotions recollected in tranquillity. यानी का मतलब क्या है कि पोएट्री कब लिखी जाएगी, जब आदमी इंसान, ठीक है, स्थिरता है उसकी लाइफ में। लेकिन यहां पर सिविल वॉर की वजह से वो बिल्कुल भी स्टेबलाइज नहीं था, स्टेबल नहीं था, तो कैसे पोएट्री को कंपोज किया जाता। बस एक थे जॉन मिल्टन, उनकी पोएट्री कौन सी आई, पोएम पैराडाइज लॉस्ट, और वो भी कब, 1667 में।
ब्लाइंड होने के बावजूद उन्होंने एक बहुत फेमस वर्क को लिखा। अब आगे देखिए क्या है, poets had no time to compose poetry. Cromwell's juniors, ये बहुत बड़ा पॉइंट है, began to feel that power was restrained only to him. Cromwell के जो जूनियर्स थे उनको ये लगा कि सत्ता जो है वो क्या है, क्रॉमवेल अकेले में ही निहित है, सर्वे सर्वा वही है, हमारी कोई क्या है, हैसियत ही नहीं है। और क्या है कि इस वजह से उनके अंदर असंतोष भी हो रहा था कि सब कुछ अगर क्रॉमवेल ही है तो हम किस लिए हैं फिर, इससे अच्छा तो हम क्या करें। जैसे होता है ना कि हमारे यहाँ पॉलिटिक्स में नेताजी क्या करते हैं, पार्टी बदलना शुरू कर देते हैं। जैसे उन्हें देखा कि हाँ कहीं ना कहीं यहाँ पे हमको अब नुकसान हो रहा है तो तुरंत जो है इस जो है पाला बदल दिया जाता है। वही यहाँ पे भी हुआ। क्या होता है, ओलिवर क्रॉमवेल के जो जूनियर्स थे उनको ये लगा कि ये सब कुछ यही है तो फिर हमारा क्या रोल है, हम कुछ दूसरा रास्ता अख्तियार करते हैं। और इसलिए Richard Cromwell, the son of Oliver Cromwell, was a fool, एक मूर्ख था ये, क्या था, एक मूर्ख था, whom Oliver Cromwell wanted to make his successor, जिसको ओलिवर क्रॉमवेल अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहते थे। और वही ये था, people used to dislike him, लोग उससे नफरत करते थे। It would be similar to monarchy, तो ये क्या हो जाता, ये तो राजशाही जैसा ही था। If Richard Cromwell would have become Oliver's successor, यानी क्या है कि अगर रिचर्ड क्रॉमवेल ओलिवर क्रॉमवेल का उत्तराधिकारी बन जाता तो फिर तो वही बात होती कि ये भी राजा के तरीके से हो गया, राजा का बेटा राजा बन रहा है, डिक्टेटर का बेटा भी डिक्टेटर बन रहा है। और ये जो गधा आया था रिचर्ड क्रॉमवेल के रूप में, इसकी लोग बड़ी मजा लेते थे। रिचर्ड क्रॉमवेल को लोग, मैंने आपको बताया है अभी कि टम्बल डाउन डिक के नाम से ये फेमस था। और ऐसे मूर्ख इंसान के हाथ में सत्ता को देना मतलब इंग्लैंड को आप कहां पर लेके जा रहे हैं, वो रुइंड हो जाता, पूरा एकदम से नष्ट हो जाता। इसलिए लोगों को लगा कि नहीं, हम monarchy को फिर से स्टैब्लिश करेंगे। बाकी देखिए, ड्यू टू this, इसी वजह से people moved once again towards monarchy, लोगों का झुकाव जो था वो फिर से monarchy, फिर से राजाशाही की तरफ जाता है। Charles second who had fled France, जो फ्रांस चले गए थे, भाग गए थे, after the execution of his father, अपने पिता के एग्जीक्यूशन पे, is invited to become the king of British throne. और कौन? जॉर्ज मॉन्क। वो इनको इनवाइट करता है कि आप आइए और फिर से इंग्लैंड के राजा बनिए। यानी ये जो था डायनेस्टी वो स्टुअर्ट रिस्टोरेशन भी हो रहा था 1660 में, ठीक है। तो ये था, मैंने आपसे बात की Commonwealth Period या इंटररेग्नम जिसे हम कहते हैं, जो कि 1649 से लेकर के 1660 तक चलता है। आगे की जो एज है उसे हम लिटरेचर के हिसाब से देखेंगे तो The Neo Classical Period वो कहलाता है। और अगर हम सोशल हिस्ट्री के अकॉर्डिंग देखेंगे तो वो एज होती है रिस्टोरेशन एज के नाम से उसे हम जानते हैं।
रेस्टोरेशन एज इसलिए क्योंकि monarchy रिस्टोर है ये, और नियो क्लासिकल इसलिए क्योंकि यहां पर अब एक ऐसे पोएट्स का ग्रुप आ रहा है, ऐसे राइटर्स का ग्रुप आ रहा है जो अपने आप को प्योरिटन्स के प्रेशर की वजह से आप कह सकते हैं, या प्योरिटनिक आइडियोलॉजी को लेकर के उनका ये इंटेंशन था कि वो क्या करेंगे, ऐसा लिटरेचर प्रोड्यूस करेंगे जो कहां पर था, क्लासिकल टाइम पे था, इसीलिए इनको नियो क्लासिकल राइटर्स कहा जाता है। तो आइए अपनी वीडियो में देखते हैं आगे कि क्या है इनके बारे में। The Neo Classical Period 1660 to 1785, 1789, 1798। मैंने तीन डेट यहां पर इसलिए लिखी हुई है, उसके बारे में आपको बता रहा हूं कि 1785 की अगर हम बात करें तो ये ट्रांजिशन पीरियड होता है। कैसा पीरियड है? Transition period. उसके बाद मैंने लिखा है 1789, 1789, तो ये क्या है? ये है फ्रेंच रिवॉल्यूशन, फ्रांसीसी क्रांति, जिसका पूरा इंपैक्ट इंग्लैंड पर पड़ता है। उसके बाद 1798, 1798, publication of lyrical ballads, lyrical ballads by William Wordsworth and S T Coleridge. एक ऐसी पोएम का कलेक्शन जिसने इस पूरे नियो क्लासिसिज्म के कॉन्सेप्ट को ही खत्म कर दिया। यानी अब कौन सी एज आ रही थी? 1798 से रोमांटिक एज स्टार्ट होती है, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं नियो क्लासिकल पीरियड को लेकर के। तो नियो क्लासिकल पीरियड जो है वो स्टार्ट होता है 1660 में, 1660 में, जब चार्ल्स सेकेंड क्या होते हैं, फिर से यहां के राजा बनते हैं, यानी restoration age. Neo classical period का भी डिवीजन अलग-अलग तरीके से है, मैं वो भी आपको बता देता हूं। पहले है नियो क्लासिकल पीरियड में जो सबसे पहली एज है वो है रेस्टोरेशन एज। क्या नाम है इसका? रेस्टोरेशन एज, या इसे हम एज ऑफ ड्राइडन, मैं ड्राइडन ही लिखूंगा स्पेस कम की वजह से, ड्राइडन है जो कि 1660 से चलती है 1700 तक। उसके बाद अगला कौन सा है? रेस्टोरेशन एज के बाद अगस्टन एज, अगस्टन एज, या हम इसे एज ऑफ पोप कहते हैं। पोप कौन? Alexander Pope. और ये चलती है कब से आपकी? 1700 से लेकर के 1745, 1745 तक। उसके बाद आती है लास्ट में doctor Johnson's age, doctor Johnson's age, या इसे हम कहते हैं age of sensibility, age of sensibility. और ये आपकी चलती है 1745 से। ये जितनी भी डेट यहां पे लिखी हुई है 85, ठीक है, 89 और 98, जो भी आप कंसिडर कर लीजिए। रेस्टोरेशन एज, अगस्टन एज और तीसरी है डॉक्टर जॉनसन्स या एज ऑफ सेंसिबिलिटी। अब यहां पे हम देखते हैं नियो क्लासिकल पीरियड में क्या बातें हैं।
The neoclassical writers tried to imitate the rules and regulations of classical literatures because they wanted a disciplined literature. याद रखिएगा कैसा लिटरेचर? डिसिप्लिन्ड, जहां पे क्या है, इमोशंस नहीं है, इमोशंस बिल्कुल नहीं, कॉमन मैन बिल्कुल नहीं, कॉमन मैन भी नहीं है यहां पे, ब्लैंक वर्स भी खत्म। ब्लैंक वर्स में जहां पे हम अभी तक देख रहे थे कि पूरा रेनेसेंस की जो भी पोएम्स आ रही हैं, या इधर आकर के मेटाफिजिकल पोएट्री जो है, कैवेलियर पोएट्री है, हर जगह हम क्या कर रहे थे, इमोशंस, फीलिंग्स के बारे में बातें कर रहे थे। लेकिन यहां पर अब क्या होता है, प्यूरिटन डोमिनेंस की वजह से नियो क्लासिकल पीरियड में बिल्कुल ही ये चीजें खत्म हो जाती हैं। क्या होता है, इमोशंस की जगह पे हम देखते हैं कि रीजन आ गया है। रीजन यानी कैसे चीजें माइंड से लिखी गई, माइंड से लिखी गई, और कैसे इलीट लोगों के लिए। अभी तक का जो लिटरेचर था उसमें हम कॉमन मैन पाते थे, अब हम जो लिटरेचर देख रहे हैं वो किसका है, इलीट क्लास का है, सोफिस्टिकेटेड लोगों का है, बड़े लोगों का, रईस लोगों का, जहां पे आम आदमी के लिए कोई भी जिक्र वहां पर नहीं है। और क्या है देखिए, ब्लैंक वर्स, ब्लैंक वर्स की जगह पे अब आ गया क्या, हेरोइक कपलेट। और हेरोइक कपलेट का आना मतलब आप चौसर की पहुंच जाइए कहां पर, कैंटरबरी टेल्स में, जहां पर क्या हो रहा है, चौसर की कैंटरबरी टेल्स में ऐसी पोयम लिखी थी गई थी वो जो कि एक पर्टिकुलर क्लास की लिखी गई थी, जो क्या है, रिच हैं, जो नोबल्स हैं, जो इंटेलिजेंट हैं। तो वही चीजें अब यहां पर भी प्रैक्टिस में लाई, लाई जा रही थी। यानी ऐसा वक्त था जो बिल्कुल अमीरों को लेकर के टारगेट करके लिखा गया था। आगे देखिए, imitated the rules and regulations of classical writers. और क्लासिकल राइटर्स को इमिटेट करना मतलब हम क्या कर रहे हैं, डिसिप्लिन वाली चीजें ला रहे हैं। अब अब शेक्सपियर का एक्सपेरिमेंट यहां पे नहीं था। अब शेक्सपियर की तरीके से आप ठीक है किसी आइलैंड पर नहीं चले जाएंगे, किसी इमेजिनेशन वाली दुनिया में आप नहीं जाएंगे, प्रॉस्पेरो आपको नहीं मिलेगा, मिरांडा आपको नहीं मिलेगी, ठीक है, और जो क्या है एरियल, इन सब का जो जिक्र था, चुड़ैलें, वो अब आपको बिल्कुल नहीं मिलने वाली हैं। अब आपका माइंड पैराडाइज लॉस्ट में यूनिवर्स को एक्सप्लोर नहीं करेगा मिल्टन के साथ में, वो आपको सैटर्न की दुनिया में नहीं लेकर के जाएंगे जहां पर उसका भाला इतना ऊंचा है, जैसे क्या हो नॉर्वे की हिल पर जो चीड़ का पेड़ है इतना ऊंचा उसका भाला है। और अब आपका दिमाग स्पेंसर के फेरी क्वीन में, ठीक है, जहां पर जिस तरीके से वहां पे क्या किया गया था, सारे जो है वर्चूज को पर्सोनिफाई किया गया था, वो इमेजिनेशन भी अब आपको नहीं मिलने वाली है। इस पूरे टाइम पीरियड का जो लिटरेचर है वो पूरा का पूरा गवर्न होता है माइंड से, दिमाग से। बड़े लोगों का लिटरेचर बड़े लोगों के लिए ही लिखा गया, ठीक है, तो इस तरीके का लिटरेचर यहां पर प्रोड्यूस किया गया था। अब आगे देखते हैं, Because they wanted a discipline literature. अब आगे देखिए, they imitated classical writers models. उन्होंने क्या किया? क्लासिकल राइटर्स, क्लासिकल कौन से? रोमन्स, फ्रेंच राइटर्स, उनके मॉडल को इस्तेमाल किया, ठीक है, फ्रेंच राइटर्स, ठीक है, स्पेशली किनका? फ्रेंच राइटर्स का, ये याद रखिएगा। They were called pseudo classicist. Pseudo मतलब फेक, झूठे हैं ये। और क्यों? क्योंकि ये सिर्फ फॉर्म को इमिटेट कर रहे थे, उनके कंटेंट को नहीं। यानी मतलब लिखने की कला तो वही इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन लिखने का जो मटेरियल है वो कहीं और का है, यानी वहां पर कोई और बातें की जा रही हैं। बाकी देखिए, pseudo classicist because they only adopted the form. Form का अगर हम बात करते हैं तो फॉर्म का मतलब क्या होता है? हाउ, यानी चीजें कैसी लिखी गई हैं। और कंटेंट की अगर हम बात करें तो क्या है? व्हाट, क्या लिखा गया है। तो कंटेंट इनका बिल्कुल कुछ भी नहीं था, सिर्फ क्या था? फॉर्म ही इनके पास हुआ करता था। अब आगे देखिए, form of classical writers not their contents. इन्होंने सिर्फ उनके फॉर्म को निकाला, कंटेंट को नहीं। और क्या? और subject matters. Most of the works of this age, इस एज के ज्यादातर जो वर्क्स थे वह रिटन इन हेरोइक कपलेट। वही मैं आपको बता रहा हूं, किसमें लिखा गया? हेरोइक कपलेट में। Lines of iambic pentameter which are rhymed. और किसने शुरुआत की थी? जॉफ्री चौसर ने इस, ठीक है, फॉर्म को, और कहां पर? The legend of good women, वहां पर उन्होंने हेरोइक कपलेट को लिखना शुरू किया था। Lines of iambic pentameter which are rhymed, यानी 10-10 सिलेबल की दो लाइन जो क्या करें, राइम करें। अब they gave realistic, कैसा? Realistic and satiric expression in their works. और सटायरिक एक्सप्रेशन क्यों? क्योंकि सोसाइटी ही ऐसी हो गई है, जबरदस्ती का मैनरिज्म है लोगों के अंदर, दिखावा इतना ज्यादा है, फैशन इतना ज्यादा है लोगों के पास में कि क्या है, वो लोग अपने जो मूल चीजें थी, जो बेसिक चीजें थी, उनसे वो दूर हट गए थे। तो यहाँ के राइटर्स थे, उन्होंने क्रिटिसाइज करना इनको शुरू किया। बेलिंडा जैसी लड़कियां आ गई हैं जिनको फैशन में सिर्फ मजा आ रहा है, पढ़ना लिखना नहीं है। सुबह सुबह 4 बार अलार्म बज चुका है और उसके बाद जब बजता है अलार्म तो बेलिंडा मैडम जो कि सैंडल पहन करके ही बेड पर लेटी हुई हैं, वो अपने सैंडल को फेंक करके अलार्म की घड़ी पे मारती हैं और अलार्म टूट जाता है। सोई पड़ी हैं वो। उसके बाद उनका कुत्ता सॉक, हिंदी में होता तो लोग उसे झटका कहते, सॉक आते हैं मैडम के गल, गालों को चाटते हैं, मैडम उठती हैं सो करके, और उसके बाद वो जाती हैं सबसे पहले कहां पर, कितने प्रेम पत्र आए हुए हैं आज उनको सुबह सुबह। जैसे आजकल काम है सब पहले व्हाट्सएप देखना शुरू कर दिया जाता है कि हाँ किसका किसका मैसेज आया हुआ है, उनका मैसेज आया हुआ है कि नहीं, आज सुबह सुबह क्या लिखा है उन्होंने।
तो वहां पर भी वही मामला था। उसके बाद जब इन्होंने पत्र पढ़ लिए तो जा करके कहां पर जाती हैं, ठीक है, वो जगह जहां पे लोग सजते हैं, बढ़िया सा मेकअप किया, ब्रश भी नहीं करती हैं, उसके बाद चली जाती हैं कार्ड गेम खेलने, ताश वाला। ताश जानते हैं आप लोग ना, बावन पत्ते वाला खेल, वो फ्रेंच फैशन ही है, उसमें जो भी सारे कैरेक्टर्स वो सारे फ्रेंच के हिसाब से हैं। तो उसके बाद बेलिंडा मैडम चली गई हैं ताश खेलने के लिए। रेप ऑफ the lock की मैं बात कर रहा हूं, अलेक्जेंडर पोप की, उसके बारे में आगे बात होगी। तो ऐसे लोग थे, बिल्कुल मैनरिज्म था, सोफिस्टिकेशन, दिखावा इतना ज्यादा है ना, वही जो हम लोग बातें करते हैं कि गांव में हम किस तरीके से हैं, शहरों में जाकर के हमको जबरदस्ती का बहुत सारा मैनरिज्म आने लगता है। घर पे भी बात करते हैं तो इस तरीके से लगता है कि अब हम तो कभी गांव में रहे ही नहीं थे। तो ऐसे लोगों को जब आप क्या करेंगे, जब ऐसे लोग रहेंगे समाज में तो उनके लिए सटायरिक एक्सप्रेशन देना बहुत जरूरी हो जाता है। तो यही इस एज के राइटर्स ने किया। पता चला हम गांव में बढ़िया जो है एकदम से भैंस चराते थे, गाय गोरू चराया करते थे, और शहर में आ गए हैं। अब हमको क्या हुआ, होटल्स में हम खाना खाने गए हैं तो अब वेटर्स जो आए उनको भी हम डांट रहे हैं बार बार, ए ऐसे करो वैसे करो, ये सब तुमको मैनर नहीं क्या बिल्कुल। तो ये सब चीजें वहां पे इंग्लैंड में शुरू हो गई थी और उन्हीं को इमिटेट किया हमने। हम आज हमारे अंदर जितना भी मैनरिज्म है सब उन्हीं का ही दिया हुआ है। फिलहाल आइए आगे बढ़ते हैं। हाँ, दे इमिटेटेड यानी उन्होंने नकल की किनकी, genres modelled on classical writers, ठीक है, क्लासिकल राइटर्स के मॉडल पर। देखिए सबसे पहले सटायर जो लिखा गया इस एज में वो किसके था, होरेस। होरेस कौन, Roman poet, Horace Ars Poetica, ठीक है, उनका वर्क है। एंड जुवेनल, जुवेनल का वर्क था, होरेस और जुवेनल के सटायर्स को इन लोगों ने जो है इमिटेट किया। कॉमेडी किसकी आई, प्लाउटस एंड टेरेंस। और कॉमेडी जो इस एज में लिखी जाती है वो होती है comedy of manners, comedy of manners, William Congreve, William Wycherley, Way of the World, the Country Wife, ऐसी ऐसी कॉमेडीज यहां पे लिखी जाती हैं। और आगे देखिए ओड जो आया ग्रीक से, पिंडारिक ओड। पिंडारिक ओड कैसे होते हैं, they were divided into three parts, और कौन से, स्ट्रॉफी, एंटीस्ट्रॉफी और इपोड, लेफ्ट राइट लेफ्ट, इस तरीके से मानेंगे, स्ट्रॉफी, एंटीस्ट्रॉफी और इपोड। और पिंडारिक ओड कैसे थे, इनकोमियास्टिक। मैं बताऊंगा आपको जब मैं आपको टर्म्स पढ़ाऊंगा, इनकोमियास्टिक वर्ड क्या होता है, इसका मतलब क्या है, ऐसे ओड्स लिखे गए जो ओलंपिक में विनर्स हुआ करते थे, उनको लेकर के, कि उनको प्रेज करने के लिए इन ओड्स को लिखा गया था। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए एपिक एंड पास्टोरल, जो एपिक लिखी गई वो किसके मॉडल पर थी, वर्जिल। वर्जिल कौन, वही रोमन पोएट एनीड, जिनका फेमस वर्क है, कौन सा है, एनीड। अब आगे देखते हैं ट्रेजेडी जो आई, सेनेकन ट्रेजेडी यहां पे लिखी जाती है। एकमात्र ट्रेजेडियन यहां पे थे जिनके बारे में आपको बताऊंगा, देवदास वाली कहानी थी उनकी बेचारे की, ऐसे थे वो।
अब आगे देखिए, वही बात जो मैंने आपको बताई है पहले, The Neo Classical Period can be divided into three parts. कौन कौन सा पहला पार्ट है? रेस्टोरेशन पीरियड, ठीक है, या इसे हम क्या कहते हैं, एज ऑफ ड्राइडन, क्योंकि ड्राइडन इस एज के रिप्रेजेंटेटिव पोएट हैं, पोएट लॉरिएट भी थे, चार्ल्स सेकंड के दरबार में पहले ऑफिशियल पोएट लॉरिएट हैं जॉन ड्राइडन, और माना जाता है कि वो फादर ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म भी जॉन ड्राइडन हैं। और ये और पोप दोनों लोगों ने अपने वर्क्स को किसमें लिखा? हेरोइक कपलेट में। जॉन ड्राइडन ने हेरोइक कपलेट में लिखा ही। पोप माने जाते हैं कि that he is the perfectionist of heroic couplet. तो जॉन ड्राइडन, इनके बारे में बातें होगी, इनके वर्क्स के बारे में बातें होगी। अगले जो है एज है अगस्टन पीरियड, या इसे हम क्या बोलते हैं, age of Pope, Alexander Pope, जिन्होंने कौन सी फेमस वर्क को लिखा? The Rape of the Lock, Essay on Man, an Epistle to Doctor Arbuthnot, इन सारे वर्क्स को इन्होंने लिखा हुआ है अलेक्जेंडर पोप ने। अब आगे देखिए तीसरा है एज ऑफ सेंसिबिलिटी, या इस एज को हम क्या बोलते हैं, डॉक्टर जॉनसन। अब यहां वाले में एच आ जाएगा, डॉक्टर जॉनसन्स एज, और ये वही डॉक्टर जॉनसन हैं जिन्होंने 1755 में, ये क्या थे, लेक्सिकोग्राफर, याद रखिएगा वर्ड क्या है, लेक्सिकोग्राफर, और 1755 में इन्होंने पहली इंग्लिश लैंग्वेज की डिक्शनरी को लिखा है। याद रखिएगा पहली लैंग्वेज की डिक्शनरी, पहली इंग्लिश लैंग्वेज की डिक्शनरी कब आती, 1755 में, और लिखने वाले कौन है, doctor Samuel Johnson. Doctor Samuel Johnson जो कि क्रिटिक भी हैं फेमस, उनके नाम पे उनके उन्होंने वो लेकर के आते हैं। और इस एज को हम एज ऑफ सेंसिबिलिटी भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि इस एज में आप देखेंगे ये कौन सी है, 45 से लेकर के 1798, तो लास्ट में जाकर के ट्रांजिशन का पीरियड भी आना स्टार्ट हो जाता है, सेंसिबल लोग होना शुरू हो जाते हैं, इमोशंस के बारे में बातें स्टार्ट होना शुरू हो जाती हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, ठीक है, जिसमें हमने आपको बताया कि किस तरीके से Commonwealth Period है और उसके बाद The Neo Classical Period ये आता है। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपनी वीडियो में रेस्टोरेशन एज से, जहां पर हम आपसे बातें करेंगे कि किस तरीके से चार्ल्स सेकंड किन परिस्थितियों में यहां पर आते हैं और उसके बाद उनके पहले एक्शन क्या होते हैं शासन को लेकर के। उसके बाद हम लिटरेचर को लेकर के बातें करेंगे, साहित्य को लेकर के कि किस तरीके का लिटरेचर इस एज में प्रोड्यूस हो रहा है। तो thank you so much for watching, have a good day. ये वीडियो कैसी लगी आप लोग अपने लाइक और कमेंट के जरिए बताइएगा। Thank you.